हत्या, फिरौती, पुलिस कस्टडी से अपने साथियों को भगाने के आरोपी लॉरेंस के खास Gangster deepak boxer को दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल द्वारा मैक्सिको से भारत लाया गया है। भारत से आगे deepak boxer को दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने मैक्सिको में अमेरिकी खुफिया एजेंसी FBI और इंटरपोल की मदद से पकड़ा है। दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी मैक्सिको में सारी फॉर्मेलिटी पूरी करके deepak boxer को डिपोर्ट करके लाए हैं। अधिकारियों का कहना है कि 2018 से फरार चल रहे हत्या और फिरौती के मामले में वांछित Gangster deepak boxer को कोर्ट में पेश करना था। कोर्ट से उसको 8 दिन के रिमांड पर लिया गया है, जहां पुलिस उससे पूछताछ लगातार कर रही है। Gangster deepak boxer 5 साल से फरार चल रहा था। हरियाणा के गन्नौर का रहने वाला Gangster deepak boxer दिल्ली के सिविल लाइंस में एक बिल्डर अमित गुप्ता की हत्या, फिरौती मांगने और हरियाणा में पुलिस कस्टडी से अपने साथियों के भगाने के मामले सहित कई केसों में वांछित था। बॉक्सर पर दिल्ली पुलिस ने 3 लाख रुपए का इनाम भी घोषित कर रखा था। पटना जेल में बंद गैंगस्टर लॉरेंस और विदेश में बैठे गैंगस्टर goldy brar का खासम खास deepak boxer इसी साल विदेश भागा था। deepak boxer जाली पासपोर्ट पर कोलकाता से फ्लाइट लेकर 29 जनवरी को मेक्सिको भाग गया था। पुलिस को जब दीपक के मेक्सिको में होने की जानकारी मिली तो वो FBI की मदद से उसे पकड़ने में जुट गई थी। deepak boxer को विदेश भिजवाने में जेल में बैठकर लॉरेंस ने ही मदद की थी। लॉरेंस और goldy brar की मदद से ही दीपक ने रवि नाम से मुरादाबाद के पते पर फर्जी पासपोर्ट बनवाया था। इसके बाद deepak boxer कोलकाता से फ्लाइट लेकर मेक्सिको पहुंचा था। लॉरेंस चाहता था कि इंस्टाग्राम हैंडल पर बिल्डर होटल व्यवसायी अमित गुप्ता की हत्या की जिम्मेदारी वाला deepak boxer विदेश से अपने गिरोह का संचालन करे। अपना जिस उस्ताद Jitendra Gogi की मदद से deepak boxer gangster बना था, बाद में उसने उसी की हत्या करवा दी थी। ये खुलासा अभी हाल ही में हुआ है, जो पक्का है या नहीं इस बात की हम पुष्टि नहीं करते हैं। Gangster Jitendra Gogi की deepak boxer ने सितंबर 2021 में सरेआम रोहिणी कोर्ट में गोलियां दागकर हत्या करवा दी थी। इसके बाद वो अपने उस्ताद की गद्दी पर बैठ गया, gogi gang का मुखिया बन गया था। दीपक ने ही गोगी को 2016 में हरियाणा पुलिस की कस्टडी से भगाया भी था।